जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Gs with ashu पर। आज की ये वन शॉट की वीडियो 69 Bpsc पर भारी पड़ने वाली वीडियो है, क्योंकि वन शॉट पर 50 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न कर लेते हैं तो एग्जाम क्लियर हो जाएगा। 50 प्रश्न आप सभी भाई और बहनों के नाम। पहला प्रश्न है, मारिया प्रथा का प्रतिबंध के कारण किस जनजाति ने विद्रोह किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मारिया प्रथा पर प्रतिबंध के कारण जिस जनजाति ने विद्रोह किया था वह जनजाति का नाम है Khond, option number D. Odisha के खोंड जनजाति में मारिया प्रथा यानी कि नरबलि प्रथा प्रचलित थी। इस पर प्रतिबंध लॉर्ड हार्डिंग ने लगाया था। खोंड विद्रोह का नेतृत्व चक्र बिसोई ने किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किसे आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि माना जाता है? आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि माना जाता है हेनरी विवियन डेरोजियो को। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का स्वागत नहीं किया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का स्वागत नहीं किया था सर सैयद अहमद खां। अगला प्रश्न है, बंगाल में इजारा व्यवस्था किसने आरंभ की? बंगाल में इजारा व्यवस्था आरंभ की थी मुर्शिद कुली खां ने। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पलासी के युद्ध के बाद बंगाल में किसे नवाब के दरबार में अंग्रेज रेजिडेंट नियुक्त किया गया था? पलासी के युद्ध के बाद बंगाल में अंग्रेज रेजिडेंट नियुक्त किया गया था ल्यूक स्कॉप्टन को, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल या गवर्नर ने पंचवर्षीय बंदोबस्त चलाया था? जिस गवर्नर ने पंचवर्षीय बंदोबस्त चलाया था वह गवर्नर का नाम है वारेन हेस्टिंग्स। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, औरंगजेब की मृत्यु के समय मुगल साम्राज्य में कुल कितने प्रांत थे? औरंगजेब की मृत्यु के समय मुगल साम्राज्य में कुल 21 प्रांत थे, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राजपूत शासक ने दो अश्वमेध यज्ञ करवाए थे? तो दोस्तों वह राजपूत शासक का नाम है राजा जय सिंह, जिसने दो अश्वमेध यज्ञ करवाए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा था? फारसी भाषा में जफरनामा लिखा था गुरु गोविंद सिंह ने। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों द्वारा पेशवा प्रथा किस पेशवा के काल में समाप्त कर दी गई थी?
अंग्रेजों द्वारा पेशवा प्रथा जिस पेशवा के काल में समाप्त कर दी गई थी वह पेशवा का नाम है बाजीराव द्वितीय, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, कम्युनिटी प्रथा किस क्षेत्र में प्रचलित थी? कम्युनिटी प्रथा प्रचलित थी बिहार एवं उड़ीसा में। कम्युनिटी प्रथा बिहार एवं उड़ीसा में प्रचलित थी। इस प्रथा के अंतर्गत कृषि दास के रूप में खेती करने वाले कमिया जाति के लोग अपने मालिकों द्वारा प्राप्त ऋण पर दी जाने वाली ब्याज की राशि के बदले में जीवन भर उनकी सेवा करते थे। अगला प्रश्न देखते हैं, a history of the sepoy war in India पुस्तक के लेखक कौन हैं? A history of the sepoy war in India पुस्तक के लेखक हैं जी डब्ल्यू काये। अगला प्रश्न देखते हैं, दक्षिण पूर्वी समुद्र तट पर अंग्रेजों ने अपनी पहली कोठी कब स्थापित की थी? दक्षिण पूर्वी समुद्र तट पर अंग्रेजों ने अपनी पहली कोठी स्थापित की थी सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं, चीनी उद्योग भारत में सबसे पहले लगाया गया था। चीनी उद्योग भारत में सबसे पहले लगाया गया था बिहार में, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ई सही हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। चीनी उद्योग भारत में सबसे पहले बिहार बेतिया में 1840 ईस्वी में लगाया गया था, परंतु इसका वास्तविक विकास 1931 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं, किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल को मुख्य सेनापति तथा गवर्नर जनरल दोनों की शक्तियां प्रदान की गई थी? तो दोस्तों वह अधिनियम था 1786 का अधिनियम, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, आसान सा प्रश्न है, राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने। अगला प्रश्न देखते हैं, सूची एक को सूची दो के साथ मिलान करना है। चलिए देखते हैं, एक तरफ दिया गया है संस्था का नाम और एक तरफ दिया गया है संस्थापक का नाम। चलिए मिलान करते हैं। एक का मिलान हो जाएगा दो से। डिप्रेस क्लास मिशन सोसाइटी के संस्थापक थे बी आर सिंधे। बी का मिलान हो जाएगा चार से। All India depress class association के संस्थापक थे महात्मा गांधी। सी का मिलान हो जाएगा एक से। The all India depress class federation की संस्थापक थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और लास्ट डी का मिलान हो जाएगा तीन से। सत्य शोधक समाज के संस्थापक थे ज्योतिबा फुले। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे?
भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 के अध्यक्ष थे sir Thomas Raleigh, option number B. अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लखनऊ पैक्ट 1916 ईस्वी के संदर्भ में निम्न में से कौन सी घटना संबंधित नहीं है? लखनऊ पैक्ट 1916 ईस्वी के संदर्भ में जो घटना संबंधित नहीं है वह है ऑप्शन नंबर ए। यह पहला अवसर था जब मुस्लिम लीग और कांग्रेस का अधिवेशन एक साथ हुआ था। तो दोस्तों यह कथन गलत दिया गया है, बाकी तीनों कथन सही दिए गए हैं। इसमें कांग्रेस के नरमपंथी और गरमपंथी दलों का सम्मिलन हुआ था। इसमें ही मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच समझौता हुआ था। कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी तथा मुस्लिम लीग के अधिवेशन की अध्यक्षता मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, न लगान न टैक्स अभियान सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कांग्रेस ने कहाँ चलाया था? न लगान न टैक्स अभियान सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कांग्रेस ने चलाया था संयुक्त प्रांत में। अगला प्रश्न है, मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग के विरोध में किसे अपनी गोली का शिकार बनाया था? मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग के विरोध में जिसे अपनी गोली का शिकार बनाया था वह थे लेफ्टिनेंट बाग तथा सर्जन हुरसोन। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ई सही हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक। अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की औपचारिक शुरुआत कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की औपचारिक शुरुआत हुई थी 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम मानव ने किस खाद्य अनाज को प्रयोग में लाया था? तो दोस्तों वह अनाज था जौ, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न देखते हैं, ऋग्वेद की जो एकमात्र शाखा वर्तमान में उपलब्ध है वह है। ऋग्वेद की जो एकमात्र शाखा वर्तमान में उपलब्ध है वह है शाकाल, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस दर्शन के प्रवर्तक के रूप में कपिल मुनि को जाना जाता है? तो दोस्तों वह दर्शन है सांख्य दर्शन, ऑप्शन नंबर सी। सांख्य दर्शन के प्रवर्तक के रूप में कपिल मुनि को जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, गुप्त काल में एक व्यवस्थित शासन प्रणाली थी जिसमें शासन की सबसे छोटी इकाई क्या थी? गुप्त काल में एक व्यवस्थित शासन प्रणाली थी जिसमें शासन की सबसे छोटी इकाई थी ग्राम। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसकी रचना हर्ष ने नहीं की थी?
जिसकी रचना हर्ष ने नहीं की थी वह रचना थी हर्षचरित, ऑप्शन नंबर बी। हर्षचरित की रचना संस्कृत भाषा में बाणभट्ट के द्वारा की गई थी, जबकि नागानंद, रत्नावली तथा प्रियदर्शिका यह तीनों की रचना हर्ष ने की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, त्रिपक्षीय संघर्ष में अंतिम रूप से किस शासक वर्ग को सफलता मिली? तो दोस्तों वह शासक वर्ग था गुर्जर प्रतिहार वंश। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत पर आक्रमण करने वाले प्रथम तुर्की मुसलमान कौन था? भारत पर आक्रमण करने वाले प्रथम तुर्की मुसलमान था सुबुतगिन, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से वह कौन था जिसने तराइन के द्वितीय युद्ध में भाग लिया तथा आगे चलकर दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बना? तो दोस्तों वह थे Qutubuddin Aibak, option number A. अगला प्रश्न देखते हैं, चचनामा अली अहमद के द्वारा अरबी भाषा में लिखित एक प्रमुख ग्रंथ है जिसका मुख्य रूप से वर्णन किया गया है। चचनामा अली अहमद के द्वारा अरबी भाषा में लिखित एक प्रमुख ग्रंथ है जिसमें मुख्य रूप से वर्णन किया गया है अरबों द्वारा सिंध विजय का वर्णन। अगला प्रश्न देखते हैं, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लाने के श्रेय निम्न में से किसे जाता है? भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लाने का श्रेय जाता है रामानंद को। अगला प्रश्न देखते हैं, किस मध्यकालीन शासक ने रुपया का प्रचलन करवाया था? रुपया का प्रचलन करवाया था शेरशाह सूरी ने। अगला प्रश्न है, मुगल सम्राट द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार में दीवानी का अधिकार कब मिला? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मजरुल हक ने दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किया। मजरुल हक ने दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किया असहयोग आंदोलन के दौरान। अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वप्रथम राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया था? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हरिपुरा अधिवेशन 1938 में। 1938 में कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था। इसे कांग्रेस योजना भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, कितने पंचवर्षीय योजनाओं में लक्ष्य से अधिक वृद्धि प्राप्त की गई? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पांच पंचवर्षीय योजनाओं में। अगला प्रश्न देखते हैं, मुद्रास्फीति पर नियंत्रण के मौद्रिक उपाय निम्न में से कौन है?
मुद्रास्फीति पर नियंत्रण के मौद्रिक उपाय हैं सीआरआर में वृद्धि तथा एसएलआर में वृद्धि। अगला प्रश्न है, नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को। अगला प्रश्न देखते हैं, राजकोषीय उत्तरदायित्व व बजट प्रबंधन अधिनियम के अनुसार 2023 तक केंद्र व राज्य सरकार को जीडीपी का कितना परसेंट ऋण रखने की बात की गई है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, साठ परसेंट। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विश्व बैंक समूह में कितने संगठन हैं? विश्व बैंक समूह में पांच संगठन हैं, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, बीएसई ग्रीनेस इंडेक्स में कितनी कंपनियां शामिल हैं? बीएसई ग्रीनेस इंडेक्स में टोटल 25 कंपनियां शामिल हैं, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि राजकोषीय घाटा में ब्याज भुगतान को कम कर दिया जाए तो शेष रहेगा। यदि राजकोषीय घाटा में से ब्याज भुगतान को कम कर दिया जाए तो शेष रहेगा राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज बराबर प्राथमिक घाटा। ऑप्शन नंबर ई सही हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, कोर उद्योग सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? कोर उद्योग सूचकांक का आधार वर्ष है 2011-12। अगला प्रश्न देखते हैं, गन्ने के उचित एवं लाभकारी मूल्य की गणना निम्न में से कौन अनुमोदित करता है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ? राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम पारित हुआ 5 सितंबर 2005 को। अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बिहार में ग्रीन बजट सर्वप्रथम कब पास हुआ? बिहार में ग्रीन बजट सर्वप्रथम पास हुआ 2020-21 में। अगला प्रश्न है, केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार अगले तीन वर्षों के दौरान मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक सुविधाओं के लिए कितने पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल तैयार किए जाएंगे? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 100। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य के अपने स्रोतों से गैर कर राजस्व के रूप में कितनी राशि प्राप्त होने का अनुमान है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, छः हजार एक सौ पैंतीस पॉइंट बासठ करोड़ रुपए। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं, किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय कदन यानी कि मिलेट वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? तो दोस्तों 2023 को अंतर्राष्ट्रीय कदन या मिलेट वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। Thank you.